हे प्रभु, दिल के मंदिर में है तू, सागर की लहरों में, कोयल के गानों में, जहाँ देखूं तू ही तू। हे प्रभु, दिल के मंदिर में है तू, सागर की लहरों में, कोयल के गानों में, जहाँ देखूं तू ही तू। सभी भाइयों और बहनों को मेरी तरफ से नूतन वर्ष की शुभकामनाएं। यह नया वर्ष आपके लिए ढेर सारी खुशियां और बाहर लेकर आए, यह दुआ मैं आप सबों के लिए करती हूँ। आपने पिछली मेरी वीडियोस देखी होंगी, मेरी खोज और मन की शक्ति, उसमें मैंने आपको प्रार्थना का महत्व समझाया था और किस तरह चार टिप्स के द्वारा हम प्रार्थना में मन लगा सकते हैं यह समझाया था। और आज मैं आपको समझाऊंगी कि किस तरह हम प्रकृति से शक्ति ग्रहण कर सकते हैं, जिसे हम कॉस्मिक एनर्जी बोलते हैं। Man and nature is inseparable. प्रकृति का हिस्सा है हम, we are the part of nature. इसलिए जब भी हम प्रकृति में प्रवेश करते हैं तो हमें एक प्रकार का सुकून मिलता है, जैसे कि हम अपनी माँ की गोद में हों, जैसे हम उनके आंचल में हों। जब भी हमें कभी छुट्टियां मनाने बाहर जाना होता है तो हम ऐसी जगह ढूंढते हैं जहाँ पर अच्छा नेचर हो, सीनिक ब्यूटी हो, हिल स्टेशन में जाते हैं, क्योंकि हमें अपना जो भी टायर्डनेस है उसको रिलीज़ करना है। तो ऐसी जगह में जाने से हमको बहुत ज़्यादा शांति मिलती है। आपने देखा होगा हमारे जो पवित्र शास्त्र है उसमें भी आप देखेंगे कि साधु संत साध्वीज, हमारे भगवान जो नबी थे, वे सब नेचर में जाते थे प्रार्थना करने के लिए। नेचर से उन्होंने बहुत सारी शक्तियाँ अपने में अंदर ग्रहण की थी। तो जो भी हम नेचर में देखते हैं सब में जान है। Spirit is working in the nature, in cosmos. अब मैं आपको चार एग्जाम्पल दूंगी जिसके द्वारा आपको आ, समझ में आएगा कि किस तरह से हम कॉस्मिक एनर्जी हमारे अंदर ले सकते हैं। तो पहला उदाहरण तो झाड़ का दूंगी। झाड़ कई वर्षों तक एक ही जगह रह सकते हैं। Ancient trees you must have seen. झाड़ से हम सीख सकते हैं कि किस तरह से हमें धीरज रखना चाहिए। जब भी कोई परिस्थिति, मुश्किल परिस्थिति आए तो हमें कैसे धीरज रखना चाहिए। जैसे कि झाड़ कभी कुछ किसी से बोलता नहीं। अगर आपको इसके फल तोड़ो, उसकी टहनियाँ तोड़ डालो, उसे काट डालो, उसकी टहनियों में झूलो, तो भी वो आपको कुछ नहीं कहेगा। इतना धीरज उसमें रहता है। तो वो एनर्जी आप पेशेंस, तो धीरज की एनर्जी अपने में एब्सॉर्ब कर सकते हैं। चीटा का एग्जाम्पल ले लीजिए, एक एंट जो आप छोटी सी क्रीचर है, उसका लाइफ स्पैन कितना छोटा होता है। इतनी ज़िंदगी छोटी होने के बावजूद भी वो अपना पूरा जो शक्ति से काम करती है। अब देखेंगे सबसे हार्ड वर्किंग रहती है चींटियाँ, तो उनसे वो हार्ड वर्किंग का जो वैल्यू है वो हम वो एनर्जी उससे हम ले सकते हैं। तो आप चींटी से बात कीजिए, उनसे बात कीजिए, आप देखिए कि आपको किस तरह से वो शक्ति का अनुभव होगा। तीसरा एग्जाम्पल मैं आपको देना चाहूँगी एक नदी का। नदी किस तरह बहती जाती है, अपनी दिशा की तरफ बहती है। बीच में इतनी सारी इम्प्योरिटीज़ आती है, उसमें कचरा लोग डालते हैं, फिर भी वो सब सहन करते हुए आजू बाजू के पेड़ पौधों को पानी देते हुए, बीच में जो तालाब, सूखे तालाब को भी पानी देते हुए नदी आगे बढ़ती है और समुद्र से मर्ज हो जाती है, मिक्स हो जाती है। तो नदी से हमें क्या एनर्जी मिल रही है, यहाँ पर हमें उनसे सीखने मिल रहा है कि किस तरह से लोगों को माफ़ी देना, how to forgive, that is what river teaches us. तो रिवर को देखिए, आपको जब किसी को माफ़ी देने में आपको डिफ़िकल्टी हो रही है तो रिवर को देखिए, आप नदी को देखेंगे तो आपको ऑटोमेटिकली वो एनर्जी आप में आएंगी। तो चौथा एग्जाम्पल मैं आपको दूंगी वो है मून का, चंद्रमा। चंद्रमा रात को अपना प्रकाश देता है, उसका प्रकाश छोटा होता है, वो कभी जेलस नहीं होता सूर्य से क्योंकि उसका प्रकाश इतना ज़्यादा है और मेरा प्रकाश इतना कम है। हमारे जीवन में भी कभी हम दूसरे की सक्सेस पे अगर हमको जेलसी फील हो, जलन महसूस हो, तो चंद्रमा के पास जाइए, उनसे बात कीजिए, उनसे पूछिए कि वो किस तरह से जो ये फीलिंग है, जेलसी फीलिंग है, उसका मुकाबला किस तरह से करते हैं। प्रकृति ईश्वर की देन है, प्रकृति हमेशा हमें देती ही रहती है। प्रकृति में कभी मिलावट नहीं होती। मिलावट तो सिर्फ मनुष्य जानता है, जैसे ग्राफ्टिंग के द्वारा ऑर्गन हार्वेस्टिंग के बारे में आपने सुना होगा। मनुष्य का नेचर ही ऐस कुछ ऐसा होता है, लेकिन जो नेचर है, जो प्रकृति है, ये सृष्टि है, उसमें आ, कुछ भी मिलावट नहीं है, वो ओरिजिनल है। तो हमें भी अपने ओरिजिनल सेल्फ में वापस जाना है, तो प्रकृति हमें ज़रूर मदद करेंगी, क्योंकि हम प्रकृति के एक पार्ट है, एक हिस्सा है। यही मैं आपसे कहना चाहती थी। Thank you for watching the video. May God be with you and grant you good health and happiness in life. God bless you.